3rd morning 9th class ताम बहुत लंबे टाइम तो बाद अपना चेप्टर शुरू करन लग गया है जी चेप्टर 3 जो टच टाइपिंग दे बार है टाइपिंग सिखांगे जी से विच अपनों बहुत टाइम हो गया सी जो सेकंड चेप्टर फिनिश किता देन उस तो बार टेस्ट सी तो उदे एक रीजन थी क्योंकि स्लेबर्स थोड़ा बाता चेंज होया था उस दे अकॉर्डिंग थोड़ा वेट करना पर हमें नुवी तो शुरू कर दें जी यूनिट देना जो है टाच टाइपिंग ते सब तो इस चेप्टर दे विच्छों ए सिखोंगे की केडी गलना दासी त्यान रखना जी में सेशन वन या टाइपिंग बारे अपनों दस्या होया दैनों सबाद यूजर अनुपव मतलब यूजर इंटरफेस जेड़े सोफ्वेर दे विच्छ असी टाइपिंग करांगे फिर अपना कुछ खुद लेसन टाइप करना जाने होता शुरू करते हैं इस सेशन बांदेना टाइपिंग क्या होंदी है टाइपिंग राजे टाइपिंग एक अजेही टेकनीक है जिस विच अक्षांट द्रिश्टी दी वर्तों नहीं किती जान दी असल दे विच्छ टा कीबूर्ड वल देखके टाइप कर दो स्क्रीन वल नहीं देख दे तर अजे टैस्ट टाइपिंग ना मतलब आही है कि बिना कीबूर्ड वल देखे तुसी टाइप करना सिखो उन्हें चीज़ां कुछ ज़्यादा ओखिया नहीं है मैं चाहां दा थानू अद्दे गंदे विचे सारे चीजास सखाथ पर प्रैक्टिस मेट मैं परफेक्ट नाल ही आएगी थोण नों टाइपिंग करनी नूं मायरी दे रखना दूस्य वाप स्कूल दे विच करांगे तर जीन ज्यादा प्रैक्टिस करूंगे उनना ज्यादा ही थोड़ी स्पीड प्लस थोड़ी चम्ता वदेगी शुद्धा वदेगी गलतियां करना कटेगा यह चीज़ां दात्यान आपकर रखांगे अग्डे सेशन देखने केडियां से जापनों में दितने हो याने ताइस टाइपिंग ने विच आपने कीबोर्ड दा स्थान या बटना दा स्थान मेम्री देना लब या रैदर देन की आइस देना लब लब क्यांद आपके तुसे अपनी अठ उंगला नूं या दस उंगला नूं जिमें अपने दस उंगला ने सार्यान नूं बटन से याद करवाओ जी इननी की प्रेक्टिस करोगी थोड़ी उंगला आपे सही बटन दे उपर जाग तब दूने हथा देनाल अपन टाइपिंग करांगे टास टाइपिंग चार्ड पुजेशन विच अपने उंगला मद कतार वीच रख के करदा है जदो अपना टाइपिंग शुरू कर दे हां ताँ आसे सेंट्र वाली लाइन दे विच अपने उंगला नूं रखांगे ते आसे टाइपिंग शुरू करांगे डैन उसतो बाद है कि तुस्सी अपने उंगला ने नाल जो भी बटन जारेने या जो की जारी आने थ्वाड़ी उंगला ने निचे उना धी प्रेक्टिस करो ते उना नो टाइप करो कि इज एफ ते जड दिस्थान दियां कुछ विशेषता वहां जो कि टाइपिस्ट नो टच दौरान पता लग दियां एदि राज एक मैं डाइग्राम दिखाना भी की विशेषता है सबतों पहला आप देख लेने हैं कि इस चेप्टर देविश और के इंपोर्टेंट है प्रेक्टिस करनार टाइपिंग स्पीड विच सुदार होंदा है बिलकुल जिनने प्रेक्टिस करोंगे उननी जादा शमता या सुदार आएगा टाइपिंग स्पीड लगा तार वर्दी जान्दी है ते 60 वर्ड पर मिनट या इस तो वर्द दी यूजर भी पहुंच हो जान्दी है मतलब तुसे सोचों कि एक मिनट दे विच ऐसे 60 वर्ड टाइप कर सकते हैं तो बहुत जादा स्पीड है जी इवन मेरी भी इन्नी जादा नहीं है मेरी भी 25 वर्ड दी है एक मिनट दे विच तो उसे प्रेक्टिस करूंगे ता सथ तो जादा भी स्पीड हो सकते हैं तो वड़ी पीड दी दर नीजी तो और ते वक वक होंदी है मतलब लग लग होएगी कुछ वेबसाइट से विच भी अपना टाइपिंग दे सौफ्ट्वेर यूज गर सकते हैं पर अपना रैपिड टाइपिंग दे नाल शुरू गरांगे जी रैपिड टाइपिंग नाम दा कीबोर्ड इखाना की कीब for अपना होएगा की पेहचांगे देखर इसीब से अपने फिंगर दी प्लेस्मेंट मतलब असी उंगला केड़े केड़े एक खरांते रखनी आ जाएंचे में सब तो छोटे उंगल है ओ ए ते आएगे फिर उस्तवाल फिर फिर इसी तरह के नाल अगर सज्जे हम दी गल करिये तो सब्सक्राइब एना चीजा ना पत्यान रखना है उन्हाप गल कर दें की केड़ी विशेशत है और देखरा जो एक कीबोर्ड बिल्कुल नेडे तो दिखाया तो उसी एफ आते जेरे निचे नोट करो कि थोड़ा जा अबार जाया हूया है थोड़ा जा कट लगया हूया है तो इस उबार दे नाल जो उसी उंगलां रख देया तो पता लगया है कि साड़े उंगल सही पुजीशन ते है या नहीं है ता ए कुछ खासित है हर कीबोर्ड दे ऊपर हों दी ऐसा नहीं की कुछ केबोर्स से आपने उंगला नों बिलकुल तरीक के नाल रखांगे रपिट टाइपिंग सफ्ट्वेर इक है जो अपनों टाइपिंग दे सहूल अदिल्ड वैसे मैं ज्यादा तरह MS वर्ड विच टाइपिंग सिखाना पर आप इस वरी रैपिट टाइपिंग दे विच भी को देना जानों फिर अपने पार्ट भी शुरुआत करो अते सिखो नतिज्यत आंकड़ेना मुलांकन करना यह सारी जिज्ञां इस दे विच अपनों मिलनगे हैं इस दे विच राजे थोड़ा बहुत ही अपनों दस्वाए कि रैपिट टाइपिंग हुंदा की है फिर उस तो बाद है ताइस टाइपिंग टेकनीग केडियां टेकनीक ने जो आनों टाइपिंग करन है विच ऐल्प कर दिया देटा इन्हां नों कि अनल सुनने एप पढ़न तो पहला मैं थो और रैपिट टाइपिंग थोड़ा या दिखा लिए ना कैसा दिख दाए अपनों आप एक प्रेक्टिस वर्ड ने डी प्रेक्टिस अभग करनी है। यह रपीट टाइपिंग से बाद हों टेकनीक्स देख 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 दिया। केड़ी जिजना त्यान रखने हैं कीबोर्ड दी होम रो नल शुरू हों दी है मतलब कि पहली स्टेट्स दे विच्छा सी होम रो शुरू करांगे जिम्हें राजेत हो नो मैं मार्क करके दस्ता जिम्हें आ वली लाइन दिख रही है जिए एसडी एफ जी एच जेके ल सेमि गॉदन इसनों आशी होम रो करने हैं इस लाइन तो ही अपने टाइपिंग सिखना शुरू कर दे यह इस लाइन दे विच आपने एक्सपोर्ट होना फिर आपने लाइन विच जाना है एक जो कीबोर्ड है उसे विच कुवर्टी कीज होन दिया ने कुवर्टी मतलब क्या व ए र टी वाई इसे नहीं अपने कुवर्टी गर लें आँ तो और तैसी कुवर्टी की बोड़ दे उपर ही अपनी टाइपिंग सिख देयां और उस तो बाद गल गर देयां जो इंपोर्टन आओ देखने हैं कि आसी उंगलां रखने ते उस तो बाद जो सज्जा हाथ है पहले उंगल जे थे पहले उंगल ने नाल ही असी एच टाइप करांगे उस तो बाद ए फिर एल फिर समी कॉलन ता ए अपनी उंगलां दी पोजीशन है अ कि जो दो आसी टाइपिंग कर दें आँ तब बहुत सारे बच्चे हैं जो गलत राव एक तरह नंबे डिगरी दर बनागी मुनेर सिखcolored दर्विस स्पीड नहीं वनेगी थोड़ी तरह इना चीज़ दाव यसी त्यान रखना है उन्हें इस देविस सारा कुछ हो ही दस्या हुए कि के में बैठना से जो मैं संदस्ता तेरा जाएक चीज़ हो जो अपनी हथेलिया ने ओ कीबूर्ड दे उपर नहीं रखने हो तुसी चक के चाहिए है फड़ा हाथ रेस्ट पुजीशन दे नहीं होना जाहिए है कीबूर्ड दे उपर अदर्वाइस तुसी स्पीड नहीं फड़ पाऊंगे उस बाद है टैस्ट टाइपिंग प्रेक्टिस विच पास हों देली सला है यह राजे पढ़ दे आपका यह लास्ट चीज नहीं करनी जाहिए विहां जिमेनों आ गया मैं होन कर लाँगा ऐसा नहीं सोचना जाहिए तेज गती सिरफ उस्वेले बनेगी जदो उंगल दे आदत सही कीजनों दबाएगी तर आजे स्पीड टाइपिंग ने विचुदो ही आंदी है जदो थोड़ी उंगला नों यह आ लेके सिखना जाहिए मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लगाना जाहिए एदा नहीं होना जाहिए जिस तरह तुसी वदोगे स्पीड अपने आप बदेगी जैमें हाज सी अग्यागे बदांगे सिखी जामांगे स्पीड आपी आएगी इसा मतलब है कि की स्ट्रोक ब्रबर समय ते आउनियां चाहिए हां ताल सानों टाइपिंग चिखते हुए एक चाल निश्चित करनी चाहिए है मतलब इस स्पीड दे विच मैं टाइप करां ते जिमें एक बटन में दब रहा है था उसी टाइम दुज्जा बटन दब रहा है थी मतलब ब्रबर समय दे विच स्थान तक पाबंद करो जित्थे तक संबंदत की नो दबाउना जुरूरी है बिल्कुल जित्थे तक थोड़ा हाथ पहुंच सकता है जित्थे तक बटन है तक बटन है तो अंग्ला बस ठाइड मतलब अपनी उंग्ला नो थाहिए पहला हाथ और नहीं देखनाश चाहिए यह सीट फीड नो बदाएंगा थे हं जूर नहीं पहेगा टाइप करने वेले कीज नू ना देखो बिल्कुल बटन नू नहीं देखना चाहिए जी ये हाथ ज़्यादा हिलाने नहीं चाहिए उंगला नू नहीं हिलाना चाहिए है कीज नो जोर लगा के ना दबाओ बिल्कुल जी केबोर्ड तोड़ना नहीं है टाइप कर दे हुए बिल्कुल अराम नल सिकन है अपर के सते लोर के स्विच करने हमेशा उल्टे हाथ दा परियोग करो बिल्कुल ए पॉइंट माइन दे रखना है मन लो जे मैँ सजे हाथ बालाल बट नहीं सब्कुल ल wybाक करें तया ऐन चालान तर खब्ब्बय हाथ देन आल मैं शिफ्ट की दब के टाइप कराँगा जे खब्बय हाथ देनाल मैं बट न टाइप करने ने केपिटल ता मैं सज्जे हां देनल शिफ्ट की टाइप करांगा ता ए चीज ते आन रखने आपा तरजे इस सारी चीज़ा में प्रैक्टिकल इथा नो स्कूल दे भी सिखांगा ता फिलहाल इना चीज़ा नो माइंड दे विच रखना ते एक होर चीज है ति रखो आते कोश कर दे रहो विल्कुल जी आप पेशन्स रखना ते प्रैक्टिस कर दे रहना है ते आपनो टाइपिंग आ जावेगे उसे भी विल्कुल फास्ट टाइप कर सकते हो तरजे कुछ गल्दान सीगें जिनिया आपा दिमाग दे विच रखने आने ताहीं सेशन फिनिश हुन दे जी आउस तो बाद आप अगला सेशन करांगे आए हो के समझ आया होएगा ते वीडियो नो लाइक कर दे गरो चैनल नो सब्सक्राइब कर दो ते शेर भी कर दे गरो ता मिलें जी नेक्स्ट वीडियो विज तिल दे टे क्यर और अब नाइस दे